तो दोस्तों यहाँ पर चलिए बात करेंगे पाकिस्तान वोमेन भर्सेस थाइलाइंड वोमेन्स के विज़ो मुकाबला खेला जाएगा इस्या कपटी 20 का यहाँ पर पाकिस्तान वोमेन्स के टीम जो वन साइडेड वीन करने वाली है तो किस परकार से हम लोगों को टीम बना यहाँ पर सबसे जादा महत पूर्ण है कि पाकिस्तान पहले बले बाजी करेगी तो क्या करना चीए और पाकिस्तान पहले गेन बाजी करेगी तो क्या करना चीए तो एसे इस थिति में किस परकार से कोंबिनेशन बनाना चीए क्योंकि थाइलाइन वोमेन्स पाकिस्तान वो इसके उपर ही हम लोग रिस्क ले लेंगे तो दोस्तों चलिए अगर ज़िए आप इस मुकाबले को खिल रहे हो तो सबसे ज़्यादा महतपूर्ण है हमारे टेली गराम चैनल को आपको जोईन करना तो आपको जोईन करना किस परकार है तो दोस्तों जैसा कि आप हमारा इस परकार से वीडियो देखते होंगे यह हो गया डिस्क्रिप्शन इस डिस्क्रिप्शन में आपको किलिक करना है जैसे हम यहाँ पर किलिक करते नीचे आपको टेली गराम चैनल का लिंक दिखाई देता इस बुलू बाले पर आपको क्लिक करना है, क्लिक करते ही हमारे टेलिग्राम चैनल पर चले जाओगे, वहाँ पर दिखेगा जॉइन, आपको जॉइन हो जाना है, वहाँ पर मिलेगी फाइनल टीम, जिस टीम से मैं खूद खिलता हूँ, इनकी अलावे जील से रिलेटेड बह आपको इस परकार से दिखाई देगा, क्योंकि बहुत सारे फेक चैनल बने हुए, जो हूँ बहु आपको डुमेस्टिक पिलिंग ले बना जर आएंगे, उनसे आपको बचना है, ओरिजिनल चैनल वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक के जरिए ही जुड़ना है, तो दोस् इस इकबाल ये भी पावर पेले में गिनवाजी करती है, हलांकि ये है एक स्पीनर, इन्होंने भी एक मेडर के साथ एक बिक्टे लेगे, एनसंदू गजब की गिनवाजी कर रहे है, हलांकि बिक्टे नहीं मिल रहा है, लेकिन गिनवाज काफी अनुभवी और काफी है, तो हसन की बात किया, इनकी गिनवाजी में देखा लिए सबसे कमजोर कड़ी ये है, लेकिन सामने की जितनी बिक्टी में इनसे कमजोर है तो ये और भी बहतर कर रही है, तो तूबा हसन की बात के काफी बड़िया ये भी है, तो इनको भी ट्राइ करना चार चार के चार उभर ये करती है इनसे पहले बाले मेच में इनोंने दो बिक्टे भी लिया था निदाडर निदाडर की बाद के एक बहत्रिन ओलरॉंडर है लेकिन ओलरॉंडर नहीं कह सकते हैं क्योंकि अगर जैदी पाकिस्तान पहले बले बाजी करेगा तब हम बहत्रिन ओलरॉंडर कह सकत क्योंकि इनकी बल्ले बाजी आने की चांज काफी काम रहें, चार नमर पर बल्ले बाजी आते हैं, लेकिन गिन बाजी तो भज़या अच्छा खासा करके देता है, यहाँ पर दो बिक्टे लेगे, ओमीमा सोली की बात की जाए, तो देखो ओमीमा सोली आ जो है, यह घजब की गिन बाज तो नहीं है, लेकिन पाट टाइम गिन बाजी करते हैं, लेकिन गजब के हर बार यह बिक्टे ले जाती है, यहाँ पर देख सकते हो, एक ही ओभर किया, एक बिक्टे लेगे, इनसे पहले बाले में चमी दो तीन ओभर किया, तीन बिक्टे लेगे, तो पाट यह पर ऱयद के माहतपूर्ण option हो जाइंगे ये इन के लावर दोस्तोर-किस्तान-वोमेंज जो Lapажи मेंस इन्हों ने यहां पर भी किया था एक बिक्ट है यहां पर गवाई थी मलीस्या-वोमेंज को घॉप तुन जादा जादा टे फाइदा नहीं ये तो वैसे ही लोस कर जाएगी एम अली एकाइस एमीन की बात के इनका सेलेक्शन फर्स्ट मिच में बहुत कम था और हम लोगों ने पिक किया था वो अनसाइडिर वीन करवाया था लेकिन अब तो लोगों को पता चल चुका है कि ये किस परकार से आकरमक पा ही होगा इनके लावे दुस्तो थाइलेंड वोमेंस के खिलाब जो यहां पर खेलेगी यहां पर देख सकते हैं थाइलेंड वोमेंस के बाद को नन टोप जो उनके बिकट कीपर 25 रंकी पारी खिल अच्छी लाइम है और काफी बढ़ियां बलेबाजी करती है लेकिन क्या प पाइवाई की थोड़ी से फोर्म खराब है लेकिन यहां पर 19 रंकी पारी खेल के थोड़ी से फोर्म अच्छी आने की परिचाई दिया लेकिन सामने की टीम पाकिस्तान है तो मुश्कीले आएगी सुत्त है रंग की बात की जाई यह सांत में गयनवाजी करती है बलेबाज इनका जबल दस्त है हलंकी अभी तक पूरी तरह से इनके लाष्ट के कुछ मेंज देखोगे तो फुलोप रहे हैं लेकिन बलेबाजी सेक्षिन में हमारा मनना है कि अच्छा च्वाजी यह हो सकता है पी माया भी गयनवाजी पाट्टम करते साथे बलेबाजी करते आरकनों यहाँ पर छे रहन के पारेख के लिए जील पर ट्राइक करोगे तो कर सकते हो लेकिन काफी रिस्की चोईस है गयनवाजी देखे जाए इन बुछतम दो भर आपको पावर पिले में डालेगी दो भर आपको डेथ में डालेगी काफी बनिया इस पीनर गयनवाज जा लेकिन अगर जदी इनको कोई संभाल के खेलेगा तो सही है वह या चार ओबर में 20 रन आपको देगे 20-22 रन और संभाल कर खेल सकते हो लेकिन आप अगर चाहोगे किस पर एटेक करना है थोड़ा ज्यादा ज्यादा रन बनाना है तो वहाँ पर ये बिक्टे ले जाए किनको इनका ल लावमी के बाद किति फोड़ी सी इंज्री आ गई थी नहीं तो यह 4 आपर फूल गैरां बनाजी करती है और 4 आपर फूल के बाजी करती है तो भिक्टे ले जाती है उनिचा की बात की जाए ये एक बहतरी ओल्ड ओंडर की भूमिका में होती थी लेकिन पाकिस्तान वोमेंस के खिलाब ओल्ड ओंडर की भूमिका थो हम नहीं मान सकते हैं ज्यादा बहतर बल्ले बाजी नहीं कर पाएगी लेकिन हां गेन बाजी अच्छा खासा इस पीन गेन ब सब्सक्राइब देता हूं फिलाल फिरी में टीशेट अब देथा तो सारे लोगों को मैंने दिलवाया अभी भी किनी को चाहिए तो टेली गराम चैनल पर वीडियो पीन है उनकी साहिता से मनवा सकते हो इनके अलावे भी कुछ जनकारी चाहिए तो इस्ट्रागराम पर जाए तो गेंवाजी करें कि तहर इनकी में कर सकता की जाए यहां देला करकर दो हैं क catch the biggest keyपर ले लुँआ और इनका सारे के लबाज यहां पर ले लूँँगा एसा भी मैं कर सकता हूं यहां पिर लिए नीदाडर या फिर ओस्वेल इस दोनों में से किसी एक के उपर रिस्क लेकर यहां पर मैं विकट की प्रिंग सेक्षन को यहां पर मैं ले लूंगार यहां पर एन्वुच तम कर दूंगा की पीटा वोंग भी अच्छा हो चाहिए अब केप्टन वहाज की बात कहते हो क केप्टन वहाज यहां से लेकर जितना भी पाकिस्तान का पेलियर इनके अलब नीदाडर को पिक करूंगा तो वह भी केप्टन वहाज के लिए बेस्ट्रोप्शन होना चीए और है भी तो आप अपने अनुसार जा सकते हो लेकिन अगर जली पाकिस्तान वोमेंस पहले बले बाजी करेगी यहां पर हमारा की आमान ना हो सकते हैं यहां पर आपको टी हसन के उपर रिस्क लोना होगा यहां पर सीधे आपको नीदाडर को ले लेना होगा और इनके अलाबे देखा जाए तो बीमारूप को यहां पर पिक करने के लिए इन संधू के उपर रिस्क आपक करना है, मैं अपडेट करूंगा किस परकार करना है, उसी परकार से करना है, तो दोस्तों फिलाल के लिए मैं अपने वीडियो के यहीं समाप्त करता हूं, सिधा मिलता हूं इस मेच के अपडेट के साथ अपने टेली गराम चैनल Domestic Playing 11 पे